हेलो फ्रेंड, chess 2.0 में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे चेस के कोऑर्डिनेट के बारे में। इसको जानेंगे ये क्या होते हैं और इसको हम कैसे याद कर सकते हैं। जो मेरे तरीके हैं कुछ, उनमें से मैं एक तरीका आपके साथ शेयर कर रहा हूँ जो कि बहुत ही simple है। इसको अगर आप एक बार देख लोगे तो I think आपके लिए ये बहुत ही हेल्पफुल होगा याद करने में। तो चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि coordinate बेसिकली होते क्या हैं। जो coordinate होते हैं वो हमारे रैंक और फाइल को मिला के बनते हैं। तो हम पहले ये देख लेते हैं रैंक और फाइल होते क्या हैं। तो जो हमारी हॉरिजॉन्टल लाइन होती है इस तरीके से चेस के बोर्ड में, उसको हम रैंक कहते हैं। जो हमारी वर्टिकल लाइंस होती हैं इस तरीके से, उनको हम फाइल कहते हैं। और जो ये रैंक और फाइल हैं, इनके अपने अपने नाम होते हैं। तो जो रैंक होते हैं हमारे वन टू थ्री से स्टार्ट होते हैं। जैसे कि आप साइड में हम देख सकते हैं चेस के जो हमारे लास्ट जो स्क्वायर है उसके साइड में हम देख सकते हैं कि इसमें एक नोटेशन शो हो रही है वन टू इस तरीके से। ये जो हमारी चेस बोर्ड के जो वाले स्क्वायर्स हैं इनमें, तो ये बेसिकली जो नोटेशन है वो एक तरह से इंडिकेशन दिखा रहे हैं कि ये वाली जो हमारे रैंक है वो हमारी वन टू थ्री इस तरीके से है। तो हम ये देख सकते हैं कि इन रैंक और फाइल को मिला के एक नोटेशन बनता है। ये तो बहुत ही ये तो बहुत ही simple लॉजिक है जो सबको पता होता है। उसी तरीके से हम यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारे लास्ट वाले स्क्वायर्स हैं उसमें भी एक नोटेशन दिया हुआ है ए बी सी डी इस तरीके से। तो ये सारे फाइल्स के नाम होते हैं जो हमारे वर्टिकल लाइंस हैं उनके नाम हैं। तो हम अगर कहेंगे कि हमारी ये कौन सी फाइल है तो हम कहेंगे ये हमारी सी फाइल है। तो हमने अभी रैंक फाइल देख लिया। तो अब हम बात करेंगे ई फाइव की। जो ई फाइव होगा हमारा वो हमारे सबसे पहले हम चेक करेंगे ई फाइल को, उसके बाद हम चेक करेंगे फाइव रैंक को। तो जो हमारी क्रॉसिंग पॉइंट होगा वो हमारा स्क्वायर का नाम होगा, यानी कि ई फाइव। उसी तरीके से हम देखेंगे डी फोर। तो डी फोर जो होगा हमारा डी फाइल पे इस तरह से देखेंगे और जो हमारी फोर रैंक होगी उसको हम ऐसे क्रॉस पॉइंट निकालेंगे तो हमारा ये वाला जो पॉइंट है उसको कहेंगे हम डी फोर। तो जो हमारे सारे coordinate बनते हैं वो इसी तरीके से बनते हैं जो कि ये वाले हैं।
अब हम बात करते हैं इन coordinate को याद करने की। जो मेरा लॉजिक है सेम लॉजिक के ऊपर है, रैंक और फाइल के ऊपर। बस मैंने अपने जो देखने का तरीका है उसको बदला है, तो मैं आपके साथ वो तरीका शेयर करता हूँ। इस तरीके में हम अपने माइंड को बस ट्रेन करते हैं कि जो हमारा रैंक और फाइल कहाँ कहाँ पे है। तो इस एक्सरसाइज में हम मैं आपको स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले हम रैंक वन को देखेंगे। तो ये हमारी रैंक वन यहाँ पे है। तो अपने माइंड को हम ये बताते हैं, मतलब हमको विजुलाइज करना है कि रैंक वन कहाँ पे है। उस तरह से हम देखेंगे रैंक टू यहाँ पे, यानी इस पोजीशन पे। फिर हम करेंगे रैंक थ्री यहाँ पे, फिर रैंक फोर, इस तरह से रैंक फाइव, सिक्स, सेवन, एट। तो ये जो चीज़ें हैं अभी हम इसमें देखते हैं। फिर उसके बाद हम आंखें बंद करके अपने दिमाग को भी इसी तरह से ट्रेन करेंगे। फिर उसके बाद हम वापस आते हैं seven, six, five, four, three, two, one. इसमें जो हमारा मेन पॉइंट है, अगर हम ये ऐसा क्यों कर रहे हैं, आप बोलोगे ऐसा क्यों कर रहे हैं, हमारा मेन पॉइंट है कि अपने माइंड के ऊपर एक सेटअप डालना कि जो हमारा बोर्ड है वो ऑटोमेटिकली जो माइंड है उसको रीड कर सके एक तरीके से। तो हमको पहले ए बी सी डी से ही, मतलब जो मेन बेसिक है उसी से ही फॉलो करना होगा। तो माइंड को पहले ये बताना होगा कि हमारा रैंक वन कहाँ पे है, रैंक टू कहाँ पे है, इस तरीके से। तो हम ये वाली एक्सरसाइज जब करेंगे तो हमारे माइंड को ऑटोमेटिकली उसकी हैबिट होने लग जाएगी। तो अब हम ऑड नंबर और इवन नंबर वाला सीक्वेंस करके देखते हैं। तो ऑड नंबर जैसे कि वन, थ्री, फाइव, सेवन, उसी तरीके से टू, फोर, सिक्स, एट, उसी तरीके से हम रिवर्स ऑर्डर में भी करेंगे eight, six, four, two, seven, five, three, one. अब हमको जो अपना चेस बोर्ड है उसको दो भागों में बांट देना है। ये लाइन हमको बहुत ही मदद करेगी याद करने में। हमको प्रैक्टिस को फिर से रिपीट करना है। ये वाला वन, टू, थ्री, फोर, तो अब हमको पता है ये फोर इस लाइन के नीचे, तो फिर से ही बैक जाएंगे फोर, थ्री, टू, वन। माइंड को बस पोजीशन देनी है। अब इसके बाद ऊपर फाइव, सिक्स, सेवन, एट, फिर reverse eight, seven, six, five, same. फिर इसमें वही अल्टरनेटिव वन, थ्री, Four two five seven eight six. अब हमने अपने चेस बोर्ड को चार पार्ट में डिवाइड कर लिया है। सेम प्रैक्टिस को फिर से रिपीट करेंगे। वन टू अब हमको पता है कि, कि जो हमारा हाफ पार्ट है उसके वो किस पोजीशन पे है, राइट। Three four five six seven eight. उसी तरीके से यहाँ पे two one four three six five eight seven. वही सेम प्रैक्टिस हम अब फाइल के ऊपर अप्लाई करेंगे। शुरू करते हैं। A B C D E F G H, reverse में H G F E D C B A. अब हमने अपने बोर्ड को फिर से डिवाइड कर लिया, लेकिन इस बार दूसरे तरीके से। फिर से हम वही एक्सरसाइज को फॉलो करेंगे। ए बी सी डी। अब हमको पता है कि जो ए बी सी डी है वो हमारे लेफ्ट साइड में, तो हमारे दिमाग को और ज़्यादा आइडिया मिल गया। ई एफ जी एच और ये राइट साइड में है। सिमिलर यहीं पे D C B A H G F E, alternate A C B D E G F H. अब हमने इनको फिर से चार पार्टों में डिवाइड कर लिया ताकि और माइंड को क्लियरिटी मिल सके। तो स्टार्ट करेंगे हमको फर्स्ट कॉर्नर वाले A B C D E F G H. अब इसी के बीच में B A D C F E H G. इस एक्सरसाइज के बाद फिर हम थोड़ा प्रैक्टिस करेंगे अपने दिमाग को कि अब रिकॉल करने की, ताकि वो सही से रिकॉल कर पाए। फर्स्ट टाइम हमको थोड़ा टाइम लग सकता है, बट धीरे धीरे जब आदत डालेंगे तो हम बहुत जल्दी हमारा जो ये प्रोसेस है बहुत फास्ट हो जाएगा।
तो जैसे कि यहाँ पे हम देख सकते हैं, हम बोलेंगे जी वन, तो जी वन हमारा कहाँ पे होगा, हमको पता है जी वन यहाँ पे है हमारा। हम बोलेंगे एच फाइव, तो हमको पता है हमारा एच फाइव कहाँ पे है और फाइव नंबर का जो वो है रैंक वो कहाँ पे है, तो हम जाएंगे एच फाइव पे। उसी तरीके से हम बोलेंगे जी सिक्स, तो जी सिक्स हमारा जस्ट इसके ऊपर होगा। उसी बोलेंगे हम ए वन, तो ए वन जो हमारा वन रैंक होगा तो यहाँ पे होगा। तो इस तरह से हम प्रैक्टिस कर सकते हैं। बाकी अगर आपको और प्रैक्टिस करनी है तो मैं आपको ली चेस वाला भी रिकमेंड करूँगा, वो फ्री है, तो उसमें आप प्रैक्टिस कर सकते हो। हम इसकी प्रैक्टिस किसी भी प्लेटफॉर्म में कर सकते हैं। मैं ली चेस पे करता हूँ, तो मैं आपको लिंक शेयर कर दूँगा। तो इसमें बेसिकली क्या होता है कि आप इस जब स्टार्ट करते हो ट्रेनिंग को, और आपके पास ये तीन स्क्वायर के नाम ऐसे सीक्वेंस में आते हैं, जिसमें आपको जी सिक्स पहले करना होगा, फिर उसका सी टू करना होगा। तो इस तरीके से आपका ये पैटर्न है फॉलो होता जाएगा धीरे धीरे। मतलब जितना आप कर सकते हो, एक टाइम की लिमिट है, आप कितना भी कर सकते हो। सपोज जी सेवन किया, फिर ई फोर किया, ई फाइव किया, ओके। तो अगर कहीं पे गलत होता है तो इस तरह से रेड मार्क भी आता है, तो आप ट्राई कर सकते हो, धीरे धीरे आप आगे बढ़ सकते हो इसमें, आई थिंक। तो आज के लिए इतना ही, आई थिंक। Thank you.